halahal के बारे में जानते हैं। दरअसल देवता और असुरों में अमृत निकालने के लिए समुद्र के अंदर एक कंपटीशन खेला गया था, लेकिन लालच बुरी बला है और समुद्र की गहराई से अमृत की जगह नीला चमकीला जहर बाहर निकल आया। बस इस खतरनाक जानलेवा जहर का नाम है halahal, जिसको एक नए जमाने की कहानी में ढालकर एक चतुर होशियार फिल्म की शक्ल देकर हमारे सामने रखा गया है। पिछली बार तो शिवजी ने halahal को पीकर पूरी दुनिया को जहर से बचा लिया था, लेकिन इस बार कुर्बानी कौन देगा? या फिर दुनिया धीरे धीरे जहर के नशे में डूबकर अपने अंत की तरफ बढ़ रही है। चलिए फटाफट पूरा किस्सा समझाती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Diksha, welcome to filmi review of Halahal. सबसे पहले सबसे जरूरी बात, फिल्म के दर्शन आपको Eros Now पे होने वाले हैं। सिर्फ डेढ़ घंटे का छोटा सा इंतजार करिए, मैं वादा करती हूँ फिल्म के साथ साथ असली दुनिया के कुछ काले सच भी आपके सामने आ जाएंगे। कहानी एक डॉक्टर साहब के इर्द गिर्द बुनी गई है, जो खुशियों से भरी हुई जिंदगी में अपनी दो बेटियां और प्यारी बीवी के साथ धरती पर स्वर्ग के मजे उठा रहे हैं। जी हाँ, एक ऐसी कंप्लीट जिंदगी जिसमें इज्जत, शोहरत, पैसा किसी भी चीज की कमी नहीं है। लेकिन वक्त का पहिया घूमता है और डॉक्टर साहब की बड़ी बेटी एक अजीबोगरीब हादसे का शिकार हो जाती है, जिसको पूरा पुलिस डिपार्टमेंट एक सुसाइड की शक्ल देकर मामले से अपना पल्ला झाड़ लेता है। तब फिल्म में एंट्री होती है एक चालाक, लालची लेकिन मजेदार पुलिस इंस्पेक्टर की, जो यूनिफॉर्म भले ही पुलिस की पहनते हैं लेकिन हरकतें इनकी किसी चोर उचक्के से कम नहीं है। जी हाँ, इनकी जिंदगी का सिर्फ एक मकसद है, हरे गुलाबी नोटों से अपनी तिजोरी भरना, बाकी सच झूठ वाला इंसाफ गया भाड़ में। कहानी में ट्विस्ट आता है जब डॉक्टर साहब अपने भारी भरकम बैंक बैलेंस की मदद से इंस्पेक्टर साहब को अपनी बेटी की मौत की सच्चाई तलाशने के मिशन पे लगा देते हैं, जिसमें कुछ ऐसे लोगों के नाम सामने आते हैं जिनका डायरेक्ट कनेक्शन देश को चलाने वाली कुर्सी के साथ जुड़ा हुआ है। आखिर अर्चना की मौत का असली रीजन क्या है, सुसाइड या फिर मर्डर? वो कौन सा जहरीला सीक्रेट है जिसको बचाने के लिए अनगिनत मासूम लोगों की जान की बलि दी गई है? इंस्पेक्टर साहब कभी मामले की जड़ तक पहुंच पाएंगे या फिर नोटों का वजन इनके ईमान पे भारी पड़ेगा? और एक पिता वाकई अपनी बेटी को इंसाफ दिलाना चाहता है या फिर इरादा कुछ और है? सारे जवाब मिलेंगे Eros Now पे। देखो, सबसे पहले तो एक मजेदार बात बता दूं, फिल्म के राइटर कोई मामूली इंसान नहीं है, ये वासेपुर के असली चैंपियन है जिन्होंने पूरी बाजी पलट दी थी। जी हाँ, डेफिनेट उर्फ जीशान कादरी एक बार फिर से आपके दिमाग के साथ खेलने को तैयार बैठे हैं। जिस तरह से फिल्म के शुरुआती पहले मिनट से लेकर आखिरी सेकंड तक कहानी में सस्पेंस और मिस्ट्री वाला फॉर्मूला घुसाया गया है, उससे पीछा छुड़ाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन सा लगता है। एक बार अगर आप फिल्म में घुस गए तो यकीन मानिए डेढ़ घंटे से पहले आंख झपकाने का वक्त भी नहीं मिलेगा। सबसे बड़ी खासियत है कि फिल्म पूरी तरह मनगढ़ंत और फिक्शनल नहीं, बल्कि इसका डायरेक्ट कनेक्शन कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट से जुड़ा हुआ है, जिसमें ना जाने कितने लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, लेकिन सच कानून की नजरों से अभी तक कोसों दूर है। लेकिन halahal बिना डरे हुए सच्चाई के कीचड़ को पूरी बेबाकी के साथ आपके चेहरे पे जोर से दे मारता है। halahal जैसी फिल्में bollywood में एक नए टाइप के सिनेमा की शुरुआत कर सकती हैं, जिसमें फिल्में उनमें कास्ट किए गए एक्टर्स के दम पर नहीं, बल्कि इसकी मजबूत राइटिंग और पैरों के नीचे से जमीन खिसकाने वाली कहानी के कंधों पर चलकर आपका दिल जीत लेती हैं। Barun Sobti की दमदार एक्टिंग आपके होश उड़ाने वाली है। इससे पहले असुर में जिस तरीके का सीरियस नो नॉनसेंस कैरेक्टर उन्होंने प्ले किया था, इस बार उसका ठीक उल्टा नटखट चंचल किरदार वो स्क्रीन पे उतारने में व्यस्त हैं। और यकीन मानिए उनकी परफॉर्मेंस में एक छोटी सी भी गलती आप माइक्रोस्कोप की मदद से भी नहीं ढूंढ पाओगे। सचिन सर अपनी फील्ड के मास्टर हैं, वो जब जब स्क्रीन पे दिखाई पड़ते हैं उनकी असली पहचान कहीं गायब सी हो जाती है और सिर्फ कहानी का कैरेक्टर उनकी असलियत बनकर बाहर निकलता है। जैसे इस बार वो halahal में एक मजबूर पिता और फाइटर डॉक्टर दोनों किरदारों को जिंदा कर देते हैं। लेकिन फिल्म के असली हीरो हैं इसके डायरेक्टर, जिन्होंने पूरी कहानी को एक मजेदार पहेली की तरह आपके सामने रखा है। इसमें दिमाग के एग्जाम के साथ साथ दिल पे भी हमला किया गया है और पूरे सिस्टम को एक्सपोज करने की हिम्मत आपको तालियां बजाने पे मजबूर कर देती है। तो यार कम शब्दों में बोलूँ तो halahal एक मजबूत और दमदार फिल्म है जिसमें आपको एक ऐसे सिनेमा के दर्शन होने वाले हैं जो किसी एक्टर या फिर उसके नाम के पीछे लगे सरनेम के अराउंड नहीं बल्कि राइटिंग और कहानी के इर्द गिर्द तैयार किया जाता है। मेरी तरफ से halahal को पाँच में से चार स्टार्स, एक स्टार फिल्म को चालाकी से रियल इंसिडेंट से कनेक्ट करने के लिए, एक स्टार तेज भागने वाले स्क्रीन प्ले के लिए, एक स्टार वरुण और सचिन सर की पावरफुल एक्टिंग के लिए और एक स्टार शुरुआत से लेके एंड तक सीट पे बांध के रखने वाली कहानी के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा कुछ कुछ जगह पे कहानी की डिटेल में ना उतर के सिर्फ ऊपर ऊपर से कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए, जिनको समझने में बेचारी ऑडियंस कहीं कहीं पे थोड़ा सा चूक सकती है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो, मैं आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.